हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में और मैं सतीश आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम सॉल्व करेंगे इंटरमीडिएट का 2023 का इंग्लिश का पेपर जो कि आज हुआ है। चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। तो ये इंटर का आज पेपर हुआ है दोस्तों, सेट नंबर 316 ZY। और जैसे कि हमने पिछले वीडियो में बताया था, जब अनसॉल्व की वीडियो बनाई थी हमने, कि जो पहला क्वेश्चन आएगा वो एक पैसेज आएगा और पैसेज से हमें क्वेश्चनों के आंसर छांट के देने होंगे। तो ये जो पहला क्वेश्चन है वही है, read the following passage carefully and answer the question that follow. ये पूरा पैसेज हमें केयरफुली पढ़ना है और जो क्वेश्चन आगे दिए हुए हैं इस पैसेज पे जो आधारित क्वेश्चन है उन क्वेश्चन के आंसर इस पैसेज से हमें छांट के लिखने हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए जल्दी से देखते हैं। ये पहला क्वेश्चन है, what must be done if we want to succeed in any undertaking. क्या किया जाना चाहिए यदि हम किसी भी कार्य में सफल होना चाहते हैं, किसी भी उपक्रम में हम सफल होना चाहते हैं, तो हमें मतलब क्या करना चाहिए। तो देखिए पैसेज में इसका आंसर है दोस्तों, इसका आंसर यहाँ से शुरू से ही दे रखा है। If we want success in any undertaking तो we must work steadily to to the end. यहाँ तक आप इसका आंसर आपने लिखा होगा, ठीक है ना। ये पहली लाइन इसका पहले क्वेश्चन का आंसर है। दूसरा क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, दूसरा क्वेश्चन है what did Sheridan do when he failed to make a speech in the parliament. ठीक है ना, तो ये एक नाम है शेरिडन, इसने क्या किया जब वह फेल हो गया था एक भाषण देने में पार्लियामेंट में, तो उसने क्या किया था। तो इसका आंसर भी दोस्तों इसी में है, देखिए पैसेज में ये दे रखा है, यहाँ से लिख सकते हैं आप कि Sheridan a famous orator of England attempted to make a speech in the parliament but failed and sat down in great discomfiture. His friend told him. ये बहुत सारा आप यहाँ से बना के लिख सकते हैं, यहाँ से आप एंड इसको आप लिख सकते हैं, यहाँ तक लिख सकते हैं, ठीक है ना। जितना ज़्यादा जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप लिख सकते हैं उतना लिख देना, ठीक है ना। वो लिखा भी होगा आपने। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, what did Sheridan mean when he said that it is in me and shall come out. तो यहाँ पे हमें ये बताना था दोस्तों कि शेरिडन का, ये शेरिडन जो था इसका क्या मतलब था जब उसने ये कहा था कि it is in me and shall come out, कि यह मैं हूँ और मेरे से ये आएगा। तो ये जो था दोस्तों ये यहाँ पे था, देखिए ये कहा था उसने पैसेज में, ये है देखिए यहाँ से था, यस, यहाँ से देखिए, यहाँ से था, देखिए he replied is in me and shall come out. जब वो स्पीच देने में फेल हो गया था तब उसने ये बात कही थी। तो इसका मतलब ये है कि वो ये कहना चाह रहा था कि मेरे अंदर जो है ये भाषण देने का, स्पीच देने का मतलब एक गुण है और ये बाहर जरूर आएगा। तो इसको कुछ आपको अपनी तरफ से बना के लिखना था और कुछ पैसेज की हेल्प से लिखना था, तब आपको ये क्वेश्चन का आंसर देना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, what do you learn from the passage. आपने इस पैसेज से क्या शिक्षा प्राप्त की है, इस पैसेज से हमें क्या शिक्षा मिली है। तो सारा पैसेज पढ़ने से ये पता चल रहा है दोस्तों कि हमें क्या करना चाहिए, निराश नहीं होना चाहिए और किसी भी काम को करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, स्टेडीली काम करना चाहिए, हमें दृढ़ता के साथ काम करना चाहिए, ठीक है ना, और निराश नहीं होना चाहिए। तो ये ऐसे आपको ये बना के लिखना था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which word in the passage means embarrassment. तो एम्बारेसमेंट होता है शर्मिंदगी, ठीक है ना, और निराशा भी कहते हैं दोस्तों, इसका अर्थ निराशा भी होता है। तो इसका जो मीन्स है इसका वो ये आप लगा देते हैं डिसअपॉइंटमेंट, जो आपके इस पैसेज में दिया हुआ शब्द है डिसअपॉइंटमेंट, ये इसका एम्बारेसमेंट का एक तरीके से सिनोनिम्स हो जाता है, ये इसका आंसर था, ठीक है ना। Which word in the passage is the opposite of lazily. Lazily का आ, कौन सा शब्द अपोजिट है? लेजली कहते हैं सुस्तीपन से, आलसीपन से, तो इसका शुरू में दे रखा देखिए दोस्तों, स्टेडिली हो जाता है, इसका क्या होता है, स्टेडिली। एंटोनियम देना था यहाँ पे, हमें क्या देना था, अपोजिट देना था, यानी कि विपरीत देना था। तो लेजली तो आलसी होता है, आलसी रूप से, तो इसका उल्टा हो जाता, इसका अपोजिट हो जाता स्टीडिली, तो ये इसका आंसर था, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, what do you mean by the phrase prove to be prophetic. ये जो फ्रेज दे रखा है इसका क्या अर्थ है कि प्रूव टू बी प्रोफेटिक। तो प्रोफेटिक कहते हैं भविष्यवाणी सिद्ध हुई, भविष्यवाणी सिद्ध हुई, क्या भविष्यवाणी सिद्ध हुई थी? तो ये एक फ्रेज था, इसको हमें अपने शब्दों में इसका आंसर बना के देना था दोस्तों, ठीक है ना। कुछ पैसेज से लिख सकते थे और कुछ आपको अपनी तरफ से बना के देना था। अब बढ़ते हैं सेक्शन बी की तरफ। तो सेक्शन बी में देखिए ये आर्टिकल है, write an article on any one of the following topics in about hundred hundred fifty, सौ से डेढ़ सौ शब्दों के बीच में आपको ये आर्टिकल का आर्टिकल लिखना था। तीन आर्टिकल हैं ये। Did India succeed in dealing with the pandemic, क्या भारत जो तो सफल हुआ था इन डीलिंग विद द पैंडेमिक, जो महामारी थी उस महामारी से आ, मतलब महामारी को डील करने में क्या भारत सफल हुआ था, इसमें हमें लिखना था। यह आर्टिकल था आपका पहला। या role of women in modern India, या औरतों का जो भूमिका है आधुनिक भारत में वो क्या है उसके बारे में लिखना था। और तीसरा आर्टिकल था journalism and its work in a democratic setup, यानी कि जो जर्नलिज्म होता है उसका क्या रोल है, उसका क्या काम है इस डेमोक्रेटिक सेटअप में, यानी कि प्रजातांत्रिक देश में जर्नलिज्म का क्या काम है, पत्रकारिता जो होती है। ठीक है दोस्तों, फिर ये लेटर देखिए कितने आसान आए थे आपके। Write a letter to your younger brother, अपने छोटे भाई को पत्र लिखना था। वार्निंग हिम, उसे चेतावनी देते हुए, उसे चेतावनी देते हुए, अगेंस्ट किसके विरुद्ध, some of his undesirable companions, जो उसके कुछ अनडिजायरेबल कंपेनियंस हैं, कंपेनियंस कहते हैं साथी, जो उसके अनडिजायरेबल कंपेनियंस हैं, यानी अनडिजायरेबल, डिजायरेबल कहते हैं जिसको इच्छा करे हो, और अनडिजायरेबल कहते हैं अइच्छित, यानी कि जो खराब उसके साथी थे उनके खिलाफ आ, क्या देनी थी, चेतावनी देते हुए अपने छोटे भाई को पत्र लिखना था। तो ये भी बहुत आसान था। या फिर आप एप्लीकेशन लिख सकते थे कि write an application to the principal, principal को एप्लीकेशन थी of your college requesting him to organise annual sports in time. ये प्रिंसिपल को एप्लीकेशन लिखनी थी कि उनसे प्रार्थना करनी थी कि एनुअल स्पोर्ट्स को ऑर्गेनाइज करें समय से, इन टाइम माने समय पर, जो वार्षिक खेल होते हैं उनको समय पर ऑर्गेनाइज करें। इस तरह से ये एप्लीकेशन भी थी, बहुत आसान थी। फिर सेक्शन सी की तरफ बढ़ते हैं। ये grammar का पोर्शन है, इसको सही से समझते हैं दोस्तों। ये है ए सेल्फिश पर्सन, एक स्वार्थी व्यक्ति, हु ऑलवेज थिंक्स, जो हमेशा सोचता है, ऑफ हिमसेल्फ, स्वयं के बारे में, इज कॉल्ड, उसको कहा जाता है, क्या कहा जाता है, इगोइस्ट, अहमवादी। क्या कहा जाता है उसे, अहमवादी। नेक्स्ट है the phrase to hail from means, ये जो वाक्यांश है टू हेल फ्रॉम, इसका क्या अर्थ है, तो इसका अर्थ है दोस्तों टू कम फ्रॉम, से आना, ठीक है ना, टू कम फ्रॉम। नेक्स्ट है the synonym of derogatory, derogatory का क्या सिनोनियम है, क्या पर्यायवाची है, तो डेरोगेटरी होता है दोस्तों अपमानजनक, तो इसका हो जाएगा डिफेमेटरी। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका सिनोनियम, डिफेमेटरी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। ये है unless you will not work hard you will no will not succeed, which word या part in the above sentence is an error. हमें ये बताना है कौन सा भाग या कौन सा शब्द ऊपर के सेंटेंस में एक एरर है, दोष है, कमी है। तो देखिए दोस्तों ये एक कंडीशनल सेंटेंस है, और अगर आपने कंडीशनल सेंटेंस पढ़े हों तो ये फ्यूचर की कंडीशन में, फ्यूचर की कंडीशन है, और फ्यूचर की कंडीशन में कभी भी इफ क्लाउज जो होती है वो फ्यूचर में नहीं होती है। तो ये जो हमारी शुरू में इफ क्लाउज दे रखी इन्होंने, ये फ्यूचर में नहीं होती, ये प्रेजेंट में बनती, यही यहाँ पे, यहाँ पे एरर है। तो इसका ऑप्शन नंबर फोर ये सही है, यू विल नॉट सक्सीड, इस पार्ट में, पूरे पार्ट में इसमें कमी है, ठीक है ना। ये सही क्या होता, ये विल नॉट हटता दोस्तों, और विल नॉट की जगह क्या आता तो दोस्तों यहाँ पे विल नॉट के स्थान पर क्या आता, डू नॉट आता, प्रेजेंट का सेंटेंस बनता है एक। तो ये हो जाता सेंटेंस कि unless you do not work hard you will not succeed.
नेक्स्ट है दोस्तों, तो इसके इस पार्ट में कमी है, ठीक है ना, चौथा ऑप्शन इसका सही है, इस पार्ट में कमी है, विल नॉट की जगह डू नॉट होता। फिर है दस antonyms of savage, savage means होता है जंगली, तो दोस्तों इसका एंटोनियम क्या होगा, सिविलाइज्ड, ये सिविलाइज्ड हो जाएगा, ये इसका ऑप्शन ठीक है। फिर नेक्स्ट है change any one of the following into indirect narration, ये आपकी direct and indirect speech है दोस्तों, तो आपको कोई सी एक करनी थी, तो यहाँ पे मैं दोनों बता देता हूँ आपको। देखिए दोस्तों इसमें क्या करना था, पहली डायरेक्ट में क्या करना था, यह है Priya said to the teacher, Priya ने टीचर से कहा, क्या कहा, sir I could not do my work yesterday, मैं कल अपना काम नहीं कर सकी। तो देखिए दोस्तों इसमें क्या होता है, प्रिया सेड टू को हम टोल्ड में बदलते हैं, यहाँ पे टोल्ड द टीचर, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये सर आ गया, ये क्या है, एक सम्मान सूचक शब्द है, तो इस सर के लिए कंजक्शन से पहले हमें क्या लगाना होगा, रेस्पेक्टफुली, रेस्पेक्टफुली, ठीक है। और फिर हमारा कंजक्शन क्या आएगा, दैट। ये रेस्पेक्टफुली किसके लिए आया, सर के लिए, क्योंकि यहाँ पर हमारी रिपोर्टेड स्पीच में एक सम्मान सूचक शब्द रखा सर, और वाक्य हमारा असर्टिव है, और असर्टिव वाक्य में कंजक्शन क्या आता है, दैट आता है। तो Priya told the teacher respectfully that, अब ये सेंटेंस आई है, आई हमारा जो फर्स्ट पर्सन है, और आई को हम बदलते हैं रिपोर्टिंग वर्ब के कर्ता से, और कर्ता क्या प्रिया, प्रिया लड़की है, एक वचन है, तो ये हमारा प्रोनाउन क्या बदल जाएगा, सी में, सी। अब कुड नोट का कुड नोट ऐसी रहेगा दोस्तों, डू भी ऐसी रहेगा। अब देखिए पहले हमारा सब्जेक्ट आई था, तो आई के साथ पॉसेसिव केस क्या आया, माई, अब हो गया सी, तो सी के साथ पॉसेसिव केस क्या आएगा, हर वर्क, और यस्टरडे को हम बदलते हैं द प्रीवियस डे में, ठीक है दोस्तों। डायरेक्ट बनाते हैं यस्टरडे को द प्रीवियस डे में बदलते हैं। नेक्स्ट दूसरी हमारी narration है, can you tell me the way to the station, क्या तुम मुझे रास्ता बता सकते हो स्टेशन तक का, said the traveller to the old man, यात्री ने बूढ़े आदमी से कहा। तो इंटरोगेटिव सेंटेंस है, तो इसकी डायरेक्ट इस तरह से बनेगी, द ट्रैवलर सेड टू का हो जाएगा आस्क्ड, सेड टू का दोस्तों हो जाएगा आस्क्ड। इंटरोगेटिव सेंटेंस में सेड सेड टू का आस्क्ड में बदल देते हैं, asked the old man, conjunction यहाँ पे इफ लगेगा, ठीक है। अब इसको हम असर्टिव की तरह बनाते हैं, जब हम प्रश्नवाचक वाक्य में डायरेक्ट बनाते हैं तो असर्टिव की तरह बनाते हैं।
और यहाँ पे हमारा सब्जेक्ट है यू, और यू को बदलते हैं हम रिपोर्टिंग वर्ब। तो दोस्तों <clears throat> प्रश्नवाचक वाक्य की जब हम इनडायरेक्ट बनाते हैं तो कंजक्शन इफ लगाते हैं, और अगर कोई क्वेश्चन वर्ड होता है तो वही वही कंजक्शन बन जाता है। तो यहाँ पे तो कोई क्वेश्चन वर्ड है नहीं, तो यहाँ पे हमारा कंजक्शन इफ आएगा, ठीक है। वेदर भी लगा सकते हैं। और इसको बनाएंगे असर्टिव की तरह, तो यू जो सेकंड पर्सन है यू को हम चेंज करते हैं रिपोर्टिंग वर्ब के कर्म से, और रिपोर्टिंग वर्ब का कर्म क्या है, ओल्ड मैन है, ओल्ड मैन सिंगुलर है, एक वचन है, तो इसका यहाँ पे प्रोनाउन आ जाएगा ही। फिर tense चेंज करेंगे, कैन का क्या हो जाता है इनडायरेक्ट बनाते समय, कुड, कैन का कुड हो जाएगा, टेल ऐसी रहेगा। अब ये मी आ गया दोस्तों, मी जो है वो आई का ऑब्जेक्ट है, और आई को हम बदलते हैं रिपोर्टिंग वर्ब के कर्ता से, तो मी को भी हम रिपोर्टिंग वर्ब के कर्ता से बदलेंगे, और रिपोर्टिंग वर्ब कर्ता क्या है, ट्रैवलर, ट्रैवलर एक वचन है, सिंगुलर है, तो यहाँ पे इसका हो जाएगा हिम। बाकी द वे ऐसी रहेगा, बाकी सब सेम रहेगा, टू द स्टेशन, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से इनडायरेक्ट बन जाएगी ये दूसरी वाली। The traveller asked the old man if he could tell the tell him the way to the station, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है पांचवे का B, combine any one of the following as directed. किन्हीं किसी एक को आपको चेंज करना था, जोड़ना था, अभी मैं दोनों बता दूंगा आपको। ये पहला था I will finish the work in time, मैं समय पर काम समाप्त कर लूंगा। I am sure, मुझे विश्वास है। और इसको हमें बनाना है सिंपल, क्या बनाना था दोस्तों, सिंपल। तो देखिए सिंपल कैसे बनेगा। सिंपल सेंटेंस में क्या होता है, <clears throat> सिंपल सेंटेंस में विदाउट कंजक्शन हमें सेंटेंस को जोड़ना होता है। तो I will finish the work in time, मैं समय पर काम को समाप्त कर दूंगा। I am sure, मुझे विश्वास है। तो बस क्या करेंगे, ये, हम्म, पांचवे का फर्स्ट है सिंपल। तो इसमें हमें क्या करना था दोस्तों, ये दूसरा सेंटेंस शुरू में लिखना था I am sure, I am sure, और इन्फिनेटिव का यहाँ पे यूज करना था, I am sure to finish the work in time. बस इस तरह से ये सिंपल बन जाता है दोस्तों, I am sure to finish the work in time. Next है, नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा, ये कम्प्लेक्स बनाना है, तो चलिए कम्प्लेक्स ही बना लेते हैं। ये है सम पीपल डाई, कुछ लोग मर जाते हैं फॉर ए नोबल के कॉज, एक श्रेष्ठ कारणों के लिए मर जाते हैं। They are honoured by everyone, उनका प्रत्येक के द्वारा सम्मान किया जाता है। ये कम्प्लेक्स बनाना है दोस्तों, ठीक है ना। तो ये भी बहुत आसान है। देखिए क्या करेंगे, यहाँ पर रिलेटिव प्रोनाउन का यूज करेंगे, और भी तरीके से बना सकते हैं, अभी फिलहाल मैं रिलेटिव प्रोनाउन से बना रहा हूँ, ठीक है ना। तो यह आ जाएगा some people some people who, who का यूज करेंगे यहाँ पे, some people who die for a noble cause. Writing थोड़ी रफ है बट समझ में आ जाएगी। Are honoured by everyone, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमारा एक कम्प्लेक्स बन जाएगा। सम पीपल हु डाई, कुछ लोग जो मर जाते हैं, फॉर ए नोबल कॉज, श्रेष्ठ कारण के लिए, आर ऑनर्ड बाय एवरीवन, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमारा ये कम्प्लेक्स सेंटेंस बन जाएगा। नेक्स्ट है transform any one of the following as directed. ये आपको बदलना है, ट्रांसफॉर्म करना है। ये पहला सेंटेंस आपको कंपेरेटिव डिग्री बनानी है, दूसरे में अफर्मेटिव सेंटेंस बनाना है। तो चलिए बना लेते हैं, ठीक है। ये सी का फर्स्ट, ये कंपेरेटिव डिग्री बनानी है। कैसे बनेगी देखो दोस्तों, ये है Kolkata is the biggest city in India. Kolkata सबसे बड़ा शहर है इन इंडिया, भारत में। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम ये पहचानेंगे कि तुलना में कोई चीज़ गुणों में सबसे अच्छी है, या ये पहचान लीजिए पहले कि यहाँ पे डिग्री कौन सी है। तो देखो यहाँ पे हमें दिख रहा है ये बिगेस्ट है, सुपरलेटिव डिग्री है, ठीक है ना, सुपरलेटिव डिग्री है यहाँ पे। और कोई चीज़ गुणों में सबसे अच्छी दिखाई जा रही है कि कलकत्ता सबसे बड़ा शहर है इंडिया में, यानी कि कलकत्ता के जैसा कोई शहर बड़ा है ही नहीं दुनिया, अ, इंडिया में, ठीक है ना। तो इसकी जब हम कंपेरेटिव डिग्री बनाएंगे तो ये, उम, डिग्री का नियम है दोस्तों कि जब हम सुपरलेटिव से कंपेरेटिव बनाएं या कंपेरेटिव से सुपरलेटिव बनाएं तो सब्जेक्ट चेंज नहीं होता, कर्ता चेंज नहीं होता। तो कोलकाता कोलकाता रहेगा, कोलकाता, ये फिर वर्ब आ जाएगी। उसके बाद बिगेस्ट की कंपेरेटिव डिग्री लग जाएगी बिगर, ठीक है, और एडजेक्टिव के बाद कंजक्शन आएगा then, T H A N, then, then इसका कंजक्शन होता है कंपेरेटिव डिग्री का। तो कोलकाता इज बिगर देन, और देन के बाद यूज करेंगे दोस्तों हम एनी अदर का, क्योंकि यहाँ पर कोई चीज गुणों में सबसे अच्छी है। Kolkata is bigger than any other city, any other city in India. इस तरह से दोस्तों इसकी कंपेरेटिव डिग्री बन जाएगी, Kolkata is bigger than any other city in India. जब कोई चीज गुणों में सबसे अच्छी होती है तो देन के बाद हम एनी अदर का यूज करते हैं, ठीक है ना, कंपेरेटिव डिग्री बनाते हुए। तो इस तरह से कंपेरेटिव डिग्री बन गई। फिर दूसरे में हमें क्या करना था, ये अफर्मेटिव बनाना था, तो अफर्मेटिव भी बना देते हैं।
ये है no sooner did the train stop, जो ही ट्रेन रुकी then I got down, got down मैं उतर गया। तो देखिए दोस्तों नो सुनर है ये, तो नो सुनर हम नो सुनर किसका निगेटिव ये शब्द है, एज सुन एज का, तो नो सुनर के स्थान पे क्या आ जाएगा, एज सुन एज। तो इस तरीके से बन जाएगी। देखिए इसका, इसका अफर्मेटिव एज सुन एज। और दोस्तों ये जो डिड है ये हट जाएगा, ये जब नो सुनर का यूज होता है तब हेल्पिंग वर्ब साथ में आती है। अब ये डिड हट जाएगा और ये स्टॉप की सेकंड फॉर्म आ जाएगी, स्टॉप्ड, पाँच मिनट का वाक्य है ये। As soon as the train stopped, ठीक है ना। जब हम नो सुनर का यूज करते हैं तो साथ में हेल्पिंग वर्ब लगती है, जहां पे नो, जो नो सुनर जिस सेंटेंस के साथ होता है उस सेंटेंस की हेल्पिंग वर्ब नो सुनर के साथ आती है, ठीक है ना। तो यहाँ पे पाँच मिनट का वाक्य, अब हम इसको अफर्मेटिव बनाएंगे तो नो सुनर को हम एज सुन एज में बदल देंगे और ये स्टॉप की सेकंड फॉर्म आ जाएगी स्टॉप्ड, ठीक है। और आगे क्या है, देन, देन बदल जाएगा कॉमे में, ठीक है। I got down, I got down. तो इस तरीके से अफर्मेटिव बन जाएगा कि as soon as the train stopped I got down. Next क्या है दोस्तों, नेक्स्ट है correct any one of the following sentence. ये आपको करेक्ट करने हैं, सही करने हैं, एरर है इनमें। तो देखिए यह है his request of leave was not granted. तो यहाँ पे जो कमी है, ये सही जो होगा इसमें क्या होगा, his request for leave, of की जगह स्थान, स्थान पे क्या आएगा दोस्तों, for. His request for leave was not granted, तो ऑफ का क्या हो जाएगा, फॉर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है these news have disturb the peace of my mind. तो देखिए न्यूज क्या है, एक अनकाउंटेबल नाउन है, इसके साथ कभी भी दीज का यूज नहीं होगा, ठीक है ना। तो दीज का क्या होगा, दिस होगा, और हैव का होगा हैज, क्योंकि न्यूज क्या है, एक अनकाउंटेबल नाउन है, इसको बहुवचन में हम यूज नहीं करते हैं। तो दिस, दीज का दिस हो जाएगा और हैव का हैज हो जाएगा, इस तरीके से पूरा सेंटेंस सही बन जाएगा। This news has disturb the peace of my mind, इस खबर ने मेरे दिमाग की शांति को भंग कर दिया है, ठीक है। तो इस तरीके से दोनों सही हो जाएंगे, कोई सा एक ठीक करना था आपको एग्जाम में। नेक्स्ट है use any one of the following pairs of words in your own sentences to make the differences in their meanings clear. ये आपके होमोफोन से दोस्तों, होमोफोन जो समान उच्चारण वाले शब्द होते हैं, उच्चारण में एक जैसे होते हैं बट इनके अर्थ अलग अलग होते हैं। जैसे स्टेयर है, स्टेयर मीन्स होता है सीढ़ी और ये स्टेयर होता है घूरना। तो दोस्तों इनके दो सेंटेंस बनाने थे आपको, एक सीढ़ी का बनाना था और एक घूरने का बनाना था। तो कुछ ही बना सकते हैं, स्टेयर पे ही बना सकते हैं आप कोई सा भी सेंटेंस, और घूरने पे बना सकते थे। दो सेंटेंस आपको बनाने थे, कोई से एक पेयर को आपको अपने सेंटेंस में यूज करना है। अब ये डिसेंट, डिसेंट मान होता है उत-, उतारना, यानी कि उतराव, ठीक है ना। और ये डिस्टेंट मान होता है असहमति।
इनको भी आपको अपने सेंटेंस में यूज करना था। तो चाहे तो आपको ये पेयर करना था या ये करना था। जिनको अर्थ याद है शब्दों के वो सेंटेंस में भी यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। इसका अर्थ सीढ़ी है और इसका है घूरना, और ये है उतरा, उतरना यानी उतराई, और ये है असहमति, ठीक है दोस्तों। उसके बाद ये आपकी स्टोरी थी, एक बार एक चोर घर में घुस गया। कितनी आसान स्टोरी है, वीडियो लंबी हो जाएगी इसलिए मैं बना नहीं रहा हूँ, ठीक है ना। बाकी नेक्स्ट वीडियो में कभी टाइम मिला तो हम बना देंगे जरूर स्टोरी। तो आई होप आपने इस, आपने ये स्टोरी भी बना दी होगी। एंड उसके बाद यह सेक्शन डी में लिटरेचर में ये लिटरेचर थी। Answer the following question in about 40 words, ये आपके शॉर्ट क्वेश्चन थे। Why what what did M Hamel say about the French language, M Hamel ने फ्रेंच लैंग्वेज के बारे में क्या कहा था। या where is the Seemapuri situated, Seemapuri कहाँ स्थित था, ठीक है ना। फिर अगला क्वेश्चन है what did Roosevelt say about the fear of death, Roosevelt ने डेथ के भय के बारे में क्या कहा था। या why did the man selling rat traps resort the begging and petty thievery, ये भी कर सकते थे आप। क्वेश्चन नंबर आठ ये आपका अस्सी शब्दों का था, ये लॉन्ग क्वेश्चन था दोस्तों। Mention the hazards of working in the glass bangles industry, जो मुकेश वाला चैप्टर था कि जो ग्लास यानी कि बैंगल्स थी, कांच की चूड़ियां बनाने के जो उद्योग थे उसके क्या हैजर्ड्स थे, क्या मतलब क्या खतरे थे, क्या खतरे होते हैं, वो इसमें लिखना था आपको। The story of the rat trap is बहुत इंटरटेनिंग एंड फिलोसॉफिकल डिस्कस। ये स्टोरी है रैट ट्रैप जो है वो दोनों चीज़ें हैं, यानी कि मनोरंजन भी है उसमें और फिलोसॉफिकल दार्शनिक दार्शनिकता भी है उसमें, वो दर्शन भी कराती है हमें, यानी कि उसमें दार्शनिकता भी है, तो इस पर आपको डिस्कस करनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नौ, ये आपका पोइट्री का लाइन थी, इसमें आपको क्वेश्चन के आंसर छांट कर लिखने थे। पहला क्वेश्चन था what would the fisherman not do, कि फिशरमैन को क्या नहीं करना चाहिए था। तो fisherman in the cold sea would not harm whales, ये शुरू की दो लाइन है, उसको वेल्स को हानि नहीं पहुंचानी थी, है नी। दूसरा क्वेश्चन है what would.